थाने पहुँचा भ्रष्टाचार का मामला। भ्रष्टाचार की शिकायत करना पड़ा महँगा। जान से मारने की धमकी दे रहा सरपंच। जनपद नौगांव अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत भ्रष्टाचार की पर्याय बनी हुई है। पंचायत में सरपंच के द्वारा कराए गए निर्माण कार्यों में जमकर भ्रष्टाचार की खबरें समाचार पत्रों और न्यूज़ चैनलों की सुर्खी बनी हुई है। बावजूद इसके नकारा प्रशासन सोया हुआ है। भ्रष्टाचार में लिप्त जिम्मेदार व्यक्तियों पर आज तक कोई कार्यवाही नहीं हुई। कार्यवाही के नाम पर सिर्फ़ ठेंगा दिखाया जा रहा है। सरपंच की राजनीतिक पकड़ और प्रशासन की लीपापोती के चलते सरपंच के हौसले बुलंद हैं। आलम तो यहाँ तक है कि अब सरपंच पवन राजपूत और उसके पिट्ठुओं द्वारा शिकायतकर्ताओं को खुलेआम जान से मारने की धमकी दी जा रही है, जिसके चलते शिकायतकर्ताओं ने थाना नौगांव में सरपंच पवन राजपूत और रविंद्र सेन द्वारा जान से मारने की धमकी देने के खिलाफ शिकायती आवेदन दिया है और धमकाने वालों पर सख्त से सख्त कार्यवाही की मांग की है।
लाल अहरवार चंद्रपुरा से आए साहब नौगांव थाना आए हैं।
कहाँ के कहाँ पर आए हो आज? क्या समस्या है?
समस्या ये है साहब कि हमने कुछ गाँव में नाली निर्माण, पुलिया निर्माण हो रहा है, वहाँ घटिया काम हो रहा है साहब, उसकी शिकायत की है तो सरपंच और उसके आदमी के द्वारा हमें जान से मारने की धमकी दी जा रही है, हमें और हमारे परिवार को।
क्या हुआ? थाने में क्या किया?
हाँ थाने में श्रीमान जी को बता दिया कि साहब हमें धमकी दे रहे हैं मारने की। श्रीमान जी कह रहे हैं कि बुला करके हम बस समझाएँगे।
कौन है सरपंच कौन है?
पवन राजपूत।
अब देखना यह है कि पुलिस सरपंच के खिलाफ क्या कार्यवाही करती है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए छतरपुर से संतोष सेन की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा, TIME8MADHYAPRADESH से। TIME8MADHYAPRADESH आपका अपना चैनल है, तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमें इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
थाने पहुँचा भ्रष्टाचार का मामला। भ्रष्टाचार की शिकायत करना पड़ा महँगा। जान से मारने की धमकी दे रहा सरपंच। जनपद नौगांव अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत भ्रष्टाचार की पर्याय बनी हुई है। पंचायत में सरपंच के द्वारा कराए गए निर्माण कार्यों में जमकर भ्रष्टाचार की खबरें समाचार पत्रों और न्यूज़ चैनलों की सुर्खी बनी हुई है। बावजूद इसके नकारा प्रशासन सोया हुआ है। भ्रष्टाचार में लिप्त जिम्मेदार व्यक्तियों पर आज तक कोई कार्यवाही नहीं हुई। कार्यवाही के नाम पर सिर्फ़ ठेंगा दिखाया जा रहा है। सरपंच की राजनीतिक पकड़ और प्रशासन की लीपापोती के चलते सरपंच के हौसले बुलंद हैं। आलम तो यहाँ तक है कि अब सरपंच पवन राजपूत और उसके पिट्ठुओं द्वारा शिकायतकर्ताओं को खुलेआम जान से मारने की धमकी दी जा रही है, जिसके चलते शिकायतकर्ताओं ने थाना नौगांव में सरपंच पवन राजपूत और रविंद्र सेन द्वारा जान से मारने की धमकी देने के खिलाफ शिकायती आवेदन दिया है और धमकाने वालों पर सख्त से सख्त कार्यवाही की मांग की है।
लाल
कहाँ के कहाँ पर आए हो आज?
चंद्रपुरा से आए साहब, नौगांव थाना आए हैं।
क्या समस्या है?
समस्या यह है साहब कि हमने कुछ गाँव में नाली निर्माण, पुलिया निर्माण हो रहा है, वहाँ घटिया काम हो रहा है साहब, उसकी शिकायत की है तो सरपंच और उसके आदमी के द्वारा हमें जान से मारने की धमकी दी जा रही है, हमें और हमारे परिवार को।
क्या हुआ? थाने में क्या किया?
हाँ थाने में श्रीमान जी को बता दिया कि साहब हमें धमकी दे रहे हैं मारने की। श्रीमान जी कह रहे हैं कि बुला करके हम बस पवन राजपूत।
कौन है? सरपंच कौन है?
अब देखना यह है कि पुलिस सरपंच के खिलाफ क्या कार्यवाही करती है। TIME8MADHYAPRADESH के लिए छतरपुर से संतोष सेन की रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा, TIME8MADHYAPRADESH से। TIME8MADHYAPRADESH आपका अपना चैनल है, तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमें इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।